जिसके साथ जीने मरने की कस्में खाई थीं, वही अगर जान का दुश्मन बन जाए तो क्या कहेंगे। ऐसा ही एक मामला बक्सर से सामने आया है, जहां एक पति ने अपनी ही पत्नी पर तेजाबी हमला कर उसे गंभीर रूप से जख्मी कर दिया, जो फिलहाल सदर अस्पताल में जिंदगी और मौत से जूझ रही है। पूरा मामला रामदास राय ओपी थाना क्षेत्र के डेरा गांव का है। बताया जा रहा है कि शादी के बाद से ही पति पत्नी में विवाद चल रहा था। इस बीच नाराज होकर पत्नी अपने मायके चली गई। गुस्साया पति पत्नी को मायके से ससुराल लाने की जिद पर अड़ गया। गुस्से में आपा खो बैठे पति ने घिनौनी करतूत को अंजाम दे दिया और खुद मौके से फरार हो गया।
आपके साथ?
हुआ है सर, क्या शुरू से अंत तक ले बताऊँ?
हाँ बताइए।
देखिए, हमारा चार साल शादी हो गया है, अपने मम्मी पापा के पास शुरू से है।
हम्म हम्म।
और नहीं खर्चा देता है, नहीं करता है और लड़ाई झगड़ा करता है। जब लेके जाता है आठ दिन पर दस दिन पर लेके जाता है तो फिर मारने पीटने लग जाता है। कहते अब हमारा पति और कहता है कि तुम नहीं रहोगी, जाओ तुम यहाँ से, हम नहीं रखेंगे।
कौन आपके पति? अच्छा। हम्म हम्म।
मार पीट कर फेंक देता है फिर।
तो अभी क्या हुआ है?
अभी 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 अपने मायके में थे।
आप आप कहाँ थी अभी? जी।
तो हम लोग सो रहे थे।
हम्म हम्म।
तो रात को आया और तो आया, मैंने बोला कि जब तुम्हारा रिश्ता हमारा ख़त्म हो गया तो तुम इधर क्या करने आए हो? तो बोला कि तुम बोलोगी तो फेंक दूंगी तेजाब, मर जाओगी यहीं पर।
हम्म हम्म
और हाथ को छुरी लिया था।
हम्म हम्म।
जब मैंने चिल्लाने लगे, मम्मी मम्मी जल्दी बचाओ, मम्मी भैया को बोलने लगा तो लोग फेंक कर भाग गया।
कितना जली है इससे तेजाब से?
पूरा जल रहे हैं सर।
ना ना दिखाइए मत, आप खाली बताइए।
पूरा पूरा ये पट हाथ पूरा जल गया है, ये पीठ एक लंग पूरा जल गया है, जलन हो रही है।
जलन हो रही है। अच्छा, म- शादी आपकी अ, किस साल में हुई थी, कुछ याद है?
पाँचवा महीना में, अगर पाँचवा महीना में दो तारीख को।
आप पाँचवा महीना, पाँचवा साल में, मतलब 2005 में?
हाँ हाँ।
2005 में या कब, मतलब साल कौन सा?
अब साल याद नहीं है सर, बस तारीख इतना याद है।
कितना साल हो गया होगा लमसम?
चार साल।
चार साल हो गया। बच्चा उच्चा भी है सब?
हाँ, डेढ़ साल के एक बच्चा है।
वहीं मामले की जानकारी देते हुए बक्सर एसपी नीरज कुमार सिंह ने कहा कि पति और पत्नी के बीच आपसी विवाद में पति द्वारा पत्नी पर तेजाब फेंकने का मामला सामने आया है। उन्होंने कहा कि पुलिस मामले का अनुसंधान कर रही है और आरोपी की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी की जा रही है।
अभी तक जो जानकारी हम लोगों को इस संबंध में मिली है वो ये है कि उनके महिला के पति के द्वारा जो है कि उनके ऊपर जो है कि एसिड फेंका गया है। कारण इनमें अभी तक अनुसंधान में आपसी विवाद का आ रहा है। करीब दो साल शादी के हो चुके हैं इनके, लेकिन लड़की जो है अपने मायके में ही रहती है। लड़की का कहना है कि भाई उनके पास जो है कितना इनकम नहीं है कि उनका माने लालन पालन पोषण कर सके। तो बार बार भी इनके द्वारा बताया गया था कि भाई कि आप हमारे साथ चलें, लड़की चलने से इनकार कर दी। तो अठारह उन्नीस के रात्रि में जो लड़का चेन्नई में काम करता था वो आया और आने के बाद फिर से उनसे आग्रह किया गया आप चले, आप ससुराल में रहें, तो इनने इन्होंने जो है इनकार कर दिया। इसीलिए जो है कि अठारह उन्नीस की रात्रि में उसके द्वारा जो है कि अपने पत्नी पे एसिड फेंक दिया गया है। इसमें जो है लड़के के पिताजी को गिरफ्तार कर लिया गया है। कुल पांच व्यक्तियों पे अभी प्राथमिकी दर्ज करने की प्रक्रिया हम लोगों ने कर रहे हैं।
लड़के की गिरफ्तारी की है सर।
लड़की की गिरफ्तारी और जो भी लड़की के द्वारा और बयान में लोगों का नाम आया है उनकी गिरफ्तारी का प्रयास हम लोग कर रहे हैं।
Sir sir.
फिलहाल अस्पताल में इलाज करा रही पीड़ित महिला के बयान पर पुलिस ने पांच लोगों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज करते हुए पति के पिता को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। वहीं पति समेत अन्य लोगों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस छापेमारी कर रही है। पंजाब केसरी टीवी के लिए बक्सर से संजय की रिपोर्ट।